Hello friends, welcome back to my channel. ये इस ड्रामे के हिंदी एक्सप्लेनेशन का Part-2 है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सेक्रेटरी आकर बताता है वैन के लिए जो बर्थडे गिफ्ट आपने मंगवाया था वो आ गया है। जिया तो कुछ रिएक्ट करने की बजाय बोलती है तुम दोनों आराम से बातें करो और वॉशरूम भाग जाती है। शाओ बोलता है देखा तुमने, इसे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई भी लड़की मेरे साथ चिपके या फिर मैं उसके चिपकूं। ऐसे स्माइल करते हुए यहाँ से भाग गई। सेक्रेटरी बोलता है सॉरी बॉस, ये लड़की के साथ फ्लर्ट करने वाला प्लान भी फ्लॉप हो गया, पर हमें ऐसे हार नहीं माननी चाहिए, आपको दोबारा ट्राई करना होगा। कल मिस वॉन की बर्थडे पार्टी है। शाओ बोलता है तुम्हारी मंथली सैलरी कितनी है? सेक्रेटरी बोलता है सॉरी बॉस, चलो काम की बातें कर लेते हैं। शाओ बोलता है ये बताओ सैलरी कितनी है? सेक्रेटरी बता देता है। शाओ बोलता है चलो अब इसकी हाफ सैलरी मिलेगी। बेचारा सेक्रेटरी तो देखता रह जाता है। वॉशरूम में दो कलीग्स बातें कर रही होती है। पता नहीं बॉस ने जिया जैसी लड़की से क्यों शादी कर ली, जबकि उनके आगे पीछे तो कितनी सारी सुंदर लड़कियां थी। इवन बॉस तो वैन को लाइक करते हैं, पर शायद वैन उन्हें लाइक नहीं करती है। बेचारे बॉस का प्यार तो एक तरफा ही रह गया। ये सारी बातें जिया ने भी सुन ली होती है। जिया वॉशरूम से बाहर आती है। शाओ बोलता है मेरे साथ तुम्हें भी वैन की पार्टी में चलना होगा। जिया को लगता है वो उसे अपने साथ वैन को जलाने के लिए लेकर जा रहा है। दोनों हाथों में हाथ डाले बर्थडे पार्टी में आ जाते हैं। वैन बोलती है तुम आज बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल लग रही हो। जिया बोलती है मेरे हस्बैंड ने ये ड्रेस मेरे लिए चूज की है तो सुंदर क्यों नहीं लगूंगी। जिया तो खुश हो रही थी क्योंकि उसे सेक्रेटरी की बात याद आती है। उसने उसे कहा था अगर तुम काम अच्छा करोगी तो 50 मिलियन के साथ एक्स्ट्रा पैसे भी मिलेंगे। शाओ वैन को रिंग गिफ्ट करता है। ऐसी रिंग दुनिया में बस एक ही है जो मैं तुम्हें दे रहा हूँ। जिया तो शौक हो जाती है। लगता है ये सच में वैन को बहुत ही ज्यादा प्यार करता है, तभी तो इतना महंगा तोहफा दे रहा है। शाओ बोलता अगर तुम्हें पसंद नहीं आया, मैं किसी और लड़की को रिंग दे रहा हूँ तो मैं वापस भी ले सकता हूँ। लेकिन जिया तो उसकी बातों को इग्नोर करते हुए डायरेक्टर चेन के पास आ जाती है। शाओ सोचता है इसे तो सच में कोई फर्क ही नहीं पड़ता। जिया डायरेक्टर को बोलती है सुना है आप नई मूवी बना रहे हो तो मुझे क्यों नहीं ले लेते। डायरेक्टर तो उसे इग्नोर कर कर चला जाता है। जिया तो गुस्से में खाना खाने लग जाती है, पर उसे इतना पसंद आता है कि ठूसे जा रही थी। दो लड़कियां उसे देखकर बातें बनाने लग जाती है। लगता है पहले इसने कभी खाना नहीं खाया और फिनिश में पली है ना, इसीलिए ये सब खाने का मौका नहीं मिला होगा। जिया बोलती है तुम लोगों से तो अच्छी हूँ, खा खा कर पहले मोटी हो जाओ और फिर बाद में जिम ज्वाइन कर कर पतले होने की ट्रेनिंग लो। दोनों लड़कियों को गुस्सा आ जाता है। देखो ना वैन और मिस्टर शाओ की जोड़ी कितनी अच्छी लग रही है। सुना है मिस्टर शाओ ने वैन को महंगी वाली डायमंड की रिंग भी गिफ्ट की है।
जिया अपनी फिंगर्स देखती है, उसके हाथ में तो एक भी रिंग नहीं थी और गुस्से में बहुत ज्यादा ड्रिंक पीने लग जाती है, जो शाओ देख लेता है। जिया तो टल्ली होकर गिरने वाली थी। शाओ आकर उसे अपनी बाहों में उठा लेता है। इन दोनों लड़कियों की आंखें तो फटी की फटी रह जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग जिया उठकर देखती है उसकी सारी फिंगर्स में रिंग होती है, इवन थंब में भी। एक्चुअली में रात में पीने के बाद जिया रो रही होती है। शाओ बोलता है चुप हो जाओ वाइफ। जिया बोलती है मुझे वाइफ मत कहो, तुम बहुत ही ज्यादा मीन हो। तुमने उस वैन को इतनी बड़ी डायमंड की रिंग गिफ्ट की, सभी लड़कियां मुझे बुली कर रही थी। शाओ को बहुत ही बुरा लगता है। प्रेजेंट में जिया को सब याद आ जाता है तो मैडम सीधा ज्वेलरी स्टोर में पहुंच जाती है। क्या आप लोग डायमंड की रिंग खरीदते हैं? स्टोर मैनेजर हाँ बोल देता है। जिया सारी रिंग निकाल कर उसको दे देती है, मुझे इन्हें बेचना है। स्टोर मैनेजर पूछता है आपके पास ये सारी रिंग कहाँ से आई? जिया बोलती है आपको यकीन नहीं होगा, पर जब मैं सुबह उठी थी ना तो मेरी सारी फिंगर्स में ये रिंग थी। मैनेजर तो शॉक हो जाता है। जिया बोलती है अरे मैं तो मजाक कर रही थी, ये मेरे हस्बैंड ने मुझे गिफ्ट की है। मैनेजर पूछता है तो आप इन्हें बेचना क्यों चाहती हैं? जिया बोलती है आपको खरीदना नहीं है तो ऐसे ही बता दीजिए, टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हैं। मैनेजर बोलता है खरीद तो हम लेंगे, पर पहले हमें कुछ कंफर्म करना होगा। और मैनेजर मिस्टर शाओ को ही वहां बुला लेता है। जिया तो अपनी शक्ल छुपाने लग जाती है। शाओ पूछता है क्या मैटर हो गया है? मैनेजर बताता है ये लड़की अपने आप को आपकी वाइफ बता रही है और नाइन डायमंड की रिंग बेचने के लिए आई है। शाओ बोलता है हाँ ये मेरी वाइफ है, खरीद लो रिंग अगर ये बेचना चाहती है। पर उसे बुरा लग रहा था क्योंकि उसने बड़े खुश होकर अपनी वाइफ के लिए दस रिंग खरीदी थी, जबकि सेक्रेटरी उसे मना भी कर रहा था। नेक्स्ट सीन में जिया एक बुक स्टोर पर बुक्स खरीद रही होती है, लेकिन उसके कार्ड में इनसफिशिएंट बैलेंस आ रहा था। जिया बोलती है क्या आप ये डायमंड की रिंग रख सकते हैं बदले में? तभी शाओ वहां जाता है। जिया तो डर जाती है, यहाँ क्यों आए हो? शाओ बोलता नहीं आता तो ये आखिरी रिंग भी तुम बेच देती। जिया बोलती है तो मैं क्या करती, मेरे पास पैसे नहीं है। मुझे लगा तुमसे शादी कर कर मुझे पचास मिलियन मिलेंगे, पर तुमने तो धोखा दे दिया। शाओ उसे अपना क्रेडिट कार्ड दे देता है, जो चाहो वो खरीद लो। जिया तो खुश होकर उसे हक कर लेती है। शाओ की तो हार्ट बीट ही तेज हो जाती है। जिया बोलती है thank you. शाओ बोलता है thank you बोलना चाहती हो तो शाम को कुछ अच्छा सा खाने में बना लेना, और आज मेरी बहन भी आने वाली है। ये बोलकर चला जाता है। जिसके बाद जिया और फ्रिज के डीन को कॉल करती है, मैंने बच्चों के लिए बुक्स खरीद ली है। एक्चुअली में जिया इसी ऑर्फनेज में पड़ी बली हुई होती है। शाओ की बहन यानी कि लिन शाओ के घर आ जाती है। जिया उसे बड़े प्यार से welcome बोलती है, पर लिन तो रोब झाड़ रही होती है। दिखता नहीं है मैं थक गई हूँ, जरा मेरा लगेज उठाकर अंदर लाओ। जिया उठाने लग जाती है, तभी शाओ आकर अपनी वाइफ की हेल्प कर देता है, मैं अंदर रख देता हूँ। शाओ अपनी बहन को बोलता है ये मैं काम पर जा रहा हूँ, तब तक तुम अपनी भाभी के साथ बातचीत कर सकती हो। लिन फ्रूट्स खाने लगती है पर ब्रिज वहीं पर फ्लोर पर फेंक देती है। जिया बोलती है तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए।
लिन बोलती है, मुझे ऐसा करना अच्छा लगता है, तुम्हें क्या प्रॉब्लम है, जाओ मेरे लिए और फ्रूट्स लेकर आओ। जिया बोलती है, ये रखे तो है फ्रूट्स। लिन बोलती है, मुझे मारना चाहती हो क्या, तुम्हें नहीं पता मुझे मैंगो से एलर्जी है। जिया बोलती है, मुझे कैसे पता होगा। लिन बोलती है, अब चलो छोड़ो, मेरे लिए खाना बनाओ, मुझे भूख लग रही है। लेकिन लिन को तो उसका बनाया हुआ खाना भी पसंद नहीं आता, ये क्या बनाया है, इसे तो कुत्ते भी ना खाएं। जिया बोलती है, खाना टेस्टी तो है, ऐसा क्यों बोल रही हो। लिन बोलती है, इसे टेस्टी खाना कहोगी तुम। तभी शाह अपनी बहन को डांट देता है, तुम्हारी क्या प्रॉब्लम है, अपनी भाभी से किस तरीके से बात करते हैं क्या तुम्हें नहीं पता? जब से घर पर आई हो देख रहा हूँ इसे सुनाए जा रही हो। लिन बोलती है, इस लड़की को मैं कभी अपनी भाभी नहीं मानने वाली, बहन जैसी लड़की ही मेरी भाभी बनने के लायक है। शाह बोलता है, लगता है तुम्हारा मन नहीं लग रहा, तुम वापिस ही चली जाओ। लिन जिया को बोलती है, ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है क्योंकि नेक्स्ट वीक मेरी मोम यहाँ आने वाली है, वो तुम्हारी क्लास लगा देगी। लिन के जाते ही जिया सुकून की सांस लेती है, पर तभी उसे याद आता है नेक्स्ट वीक उसकी सास आने वाली है, तो घबरा जाती है। नेक्स्ट वीक शाओ की मोम आ जाती है और उसे पैसे ऑफर करती है, ये मेरे बेटे को छोड़ने की कीमत है। जिया तो खुश हो जाती है, क्या आप मुझको सौ मिलियन में से आठ हजार आठ सौ अस्सी बिलियन नहीं दे सकती हैं, मैं उसे छोड़ दूंगी। मोम बोलती है, लगता है तुम मेरे बेटे की लाइफ से इतनी आसानी से नहीं जाने वाली। जिया बोलती है, उसकी लाइफ में आना ही कौन चाहता था, अगर वो पचास मिलियन ऑफर ना करता तो मैं तो उसे देखती भी ना। मोम बोलती है, क्या नॉनसेंस बातें कर रही हो, चलो मैं घर के काम सिखा देती हूँ, अब तो मेरे बेटे के साथ रहने ही वाली हो तो उसका ख्याल रखना तो आना ही चाहिए ना। मोम जिया को खाना बनाना सिखा रही थी। लिन खाने में नमक डालती है। मोम बोलती है, इतने से नमक से क्या होगा, खाने में टेस्टी नहीं आएगा, और पूरी नमक की थैली उसमें मिला देती है। हमारे पास बहुत पैसे हैं तो नमक डालने में कंजूसी मत करो। जिया तो शौक हो जाती है। मोम बोलती है, देखो ना ये प्लांट सूख रहा है और इसमें से फ्रेगनेंस भी नहीं आ रही। जिया प्लांट में पानी डालने लगती है। मोम बोलती है, ये क्या कर रही हो, ये लो शाओ के परफ्यूम की बोतल, ये छिड़क दो, हम अमीर लोग हैं, परफ्यूम की कोई कमी नहीं है। इतना काफी नहीं था कि मोम गलती से कुछ गिरा देती है। जिया साफ करने के लिए पोछा लेने जा रही थी, पर मोम उसे रोककर अपने बेटे यानी कि शाओ की बीस लाख वाली लिमिटेड एडिशन की शर्ट दे देती है, इससे साफ कर दो। जिया बोलती है, मोम शाओ गुस्सा करेगा। मोम बोलती है, चुपचाप जो कहा है ना वो करो, मुझसे जवान मत लड़ाओ। बेचारी जिया को अपने पति की बीस लाख वाली शर्ट से पोछा लगाना पड़ता है। शाओ जैसे ही घर आता है अपनी शर्ट को देखकर बोलता है, क्या आप लोगों ने इससे फ्लोर साफ किया है? क्या घर में पोछे की कमी हो गई थी?
जो आपने मेरी बीस लाख की शर्ट को खराब कर दिया। मोम बोलती है, जिया को पोचा नहीं मिल रहा था तो मैंने तुम्हारी शर्ट दे दी, इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई, हम तो अमीर हैं ना, रोना बंद करो। चलो जिया ने तुम्हारे लिए टेस्टी खाना बनाया है। बेचारा मिस्टर शाओ अपने दिल पर पत्थर रखकर खाने के लिए बैठ जाता है, पर खाने में भी नमक बहुत ज्यादा था। मोम बोलती है, क्या हुआ, खाना टेस्टी नहीं लगा? शाओ चाहकर भी बुराई नहीं कर सकता था क्योंकि वो खाना उसकी वाइफ जिया ने जो बनाया था, इसलिए बोलता है खाना तो बहुत टेस्टी है, पर आगे से इतनी तकलीफ मेरे लिए आप लोगों को करने की कोई जरूरत नहीं है। जिया को तो हंसी आ रही थी। मोम बोलती है, ये सब तुम्हारे लिए ही बना है, सब तुम्हें ही खाना होगा। शाओ के तो तोते उड़ जाते हैं और बोलता है, अरे मोम मेरा तो पेट भर गया है, चलो मैं प्लांट को पानी ही दे देता हूँ। पर प्लांट में से भी उसे महंगे परफ्यूम की खुशबू आ रही थी। शाओ पूछता, मोम क्या आपने प्लांट्स पर पानी छिड़कने की बजाय परफ्यूम डाल दिया है? मोम बोलती है, क्या प्रॉब्लम है, प्लांट में से फ्रेगनेंस ही नहीं आ रही थी तो मैंने तुम्हारा परफ्यूम डाल दिया। शाओ के तो होश ही उड़ जाते हैं। आगे से आपको घर का कोई भी काम करने की जरूरत नहीं है, मैं सब कुछ खुद कर लूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगे बाय बाय।